जहिया से मारलकै छोटू का बाबा ओकरे पर लागल ध्यान छै। अइबा कोना हम जल चढ़ाबे संकट में पड़ल परान छै। भैया भौजी हमर बनलै कसैया घरे के करल ई कांड छै। अइबा कोना हम जल चढ़ाबे संकट में पड़ल परान छै। कि जाइ छी त जो जानू लौट के न अइहें, दोसर के नाम के सेनुर मांग में लगई हैं। पेनी के कंगना गे पियावा के अंगना गे, ऐ तो बारात तोहर डोली चल जाए तो ले दिल के खून गे रानी मेहंदी के काम में ऐतो, ले दिल के खून गे रानी मेहंदी के काम में ऐतो।
नमस्कार, आज हम मधेपुरा से चल के मधेपुरा के बिहारीगंज प्रखंड पहुंचे हुए हैं और बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करने के बाद हम बिहारीगंज पहुंचे हुए हैं और इसलिए पहुंचे हुए हैं ताकि आपको मैं कुछ खा, एक खास किस्म का आदमी से मिलवाने वाला हूं। किस्म मतलब प्रजाति नहीं समझ लीजिएगा, एक खास आदमी से मिलाने वाला हूं। वो आदमी है जो किसी के पहचान की मोहताज नहीं, हमारे गौरव लाल यादव उर्फ जूनियर_खेसारी जी। आज वो हमारे साथ मौजूद है और हम आज उनके स्टूडियो पे आए हुए हैं गौरव गॉड इंटरटेनमेंट पे, god music पे, और वो बिहारीगंज में पड़ता है और आज हम उनके स्टूडियो पे आए हुए हैं कुछ खास मकसद से। तो आइए हम जानते हैं क्या था वो खास मकसद और हम बात करते हैं खेसारी भैया से। तो सबसे पहले खेसारी भैया, आपका तो स्वागत है हमारे Dainik Madhepura न्यूज़ में।
बहुत बहुत धन्यवाद अविनाश भैया आपका भी, और साथ ही साथ हमें Dainik Madhepura न्यूज़ चैनल के माध्यम से जितने सारी ऑडियंस मुझे देख रहे हैं, पब्लिक मुझे देख रहे हैं, सभी का दिल से धन्यवाद, पैर छू के प्रणाम।
खेसारी भैया, हमें ये जानना है कि क्या आपकी क्या पहले पहले की दयनीय स्थिति थी, क्या पहले आप क्या करते थे और अभी आप किस मंजिल को प्राप्त है, अभी आप क्या कर रहे हैं और आप जो ये मंजिल प्राप्त किए हैं इसमें क्या कठिनाई हुई है, क्या कुछ दिक्कतें का सामना करके आप यहाँ तक पहुँचे?
मैं भैया सबसे पहले तो किसी भी काम को स्टार्टिंग में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। सेम मैं भी उसी तरह हूँ और मैं बहुत एक सुदूर देहात जो कहता है मैं वहाँ से हूँ, जहाँ की संगीत का कोई वैल्यू ही नहीं है, कोई मतलब वहाँ कोई इनका वैल्यू देने वाला नहीं है। मेरा स्टार्टिंग करियर 2012 से हुआ है। मैं बैंड पार्टी से गाना शुरुआत किया हूँ। मैं यादव होने के बावजूद भी मैं बैंड पार्टी में गाता था, लोग मुझे चमार कहता था। और मुझे साथ में गांव में कभी कभी भोज हुआ करता है ना, तो मैं जब जाता था खाने के लिए तो मुझे और भोज में से लाइन में से उठा दिया करता था लोग। और तभी मैंने सोचा कि मैं जीवन में किसी का गाँव में भोज नहीं खाऊंगा। और आज तक का रिकॉर्ड है मेरे को, मैं करोड़पति का भोज खाने में मैं नहीं जाता हूँ। और जो लोगों ने मुझे उस भोज के पंक्ति में से चमार करके उठाया था, आज उन्हीं का बेटा पोता मेरे साथ आके सेल्फी लेता है। तो ये ऑडियंस का मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि मुझे उस लायक बनाया और मैं मेहनत कंटिन्यू करते आ रहा हूँ और करते जा रहा हूँ। हर हमें चाहता हूँ हमेशा हमारी यही सोच रहती है कि मैं हर तरह से किसी भी तरह से मैं ऑडियंस अपने श्रोता भगवान का इंटरटेनमेंट कर सकूँ। मैं हमेशा इसी को लेकर के मेहनत करते आ रहा हूँ।
तो आपका आपका जो पब्लिक इतना प्यार देता है, इतना प्यार बनाए रखा हुआ है, आपके गाने को लोग पसंद करते हैं और अधिक मात्रा में सुनना पसंद करते हैं, तो क्या वजह है, क्या वजह है, क्या कुछ किस्म का आप सॉन्ग गाते हैं जो आपको लोग पसंद करते हैं?
सबसे पहली बात तो इसलिए मुझे पसंद करते हैं क्योंकि मैं आज तक अश्लील गाना नहीं गाया हूँ। बहुत सारे स्टार हैं एक समय में अपने आप को हिट होने के लिए अश्लील गाना गाते हैं, गाली गाते हैं, बट हमारी आज तक का रिकॉर्ड है, मैं अभी तक आज तक एक भी मैं गलत गाना नहीं गाया हूँ। इसलिए खैर मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि मुझे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, क्योंकि अच्छे अच्छे लोगों को स्टेज नसीब नहीं होता और मुझे ज़्यादा लोग स्टेज पे ही प्यार करते हैं। ज़्यादा व्यूवर्स हमारा स्टेज शो का ही होता है। तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि मुझे इसी वजह से मैं आज तक अश्लील नहीं गाया हूँ, इसीलिए मुझे इतना सारा लोग ऑडियंस प्यार करते हैं। और मेरी खास करके मेरे जीवन में ये उम्मीद भी है कि मैं कभी गलत गाऊँगा भी नहीं, क्योंकि हमारे घर में भी माँ बहन है, वो भी हमारे गाने को सुनते हैं। तो हमारी कोशिश है कि मैं कभी जीवन में गलत गाना, अश्लील गाना नहीं गाऊँगा।
अश्लील गाने गाना जो गाते हैं सिंगर, उन सब के लिए क्या कुछ कहेंगे?
सबसे पहले तो ऑडियंस से मैं कहना चाहूँगा कि आप सबों से शिकायत है मुझे कि आप लोग अश्लील सुनते हैं तो ही कोई अश्लील गाना गाते हैं, तो आप लोग अश्लील सुनना बंद कर दीजिए, कलाकार जो अश्लील गाता है वो गाना बंद कर दें बस।
तो आपका कुछ जो आपकी जो शुरुआत हुई थी किस गाने को लेकर के हुई थी और किस स्टेज पे हुई थी, कहाँ से शुरुआत हुई थी कि आप इस मंजिल तक पहुँचे?
सर स्टार्टिंग तो मैं कहाँ से किया हूँ ये मुझे भी पता नहीं है कि मैं किस स्टेज शो से, बस मेहनत करते आ रहा हूँ लगातार, धीरे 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 बड़ा बड़ा मंच मिलने लगा और आज शुक्रगुजार हूँ सभी ऑडियंस का कि मुझे इस लायक बनाया है। तो स्टार्टिंग गाना तो बहुत सारा गाया हूँ, लेकिन एक गाना अभी भी, भी मेरा बहुत ज़्यादा बज रहा है कि जाई छी त जो जानू लौट के न आई हैं, दोसरे के नाम के सेनुर मांग में लगई हैं, पेनी के कंगना गे पियावा के अंगना गे, आई तो बारात तोहर डोली चल जाए तो ले दिल के खून गे रानी मेहंदी के काम में ऐ तो, ले दिल के खून गे रानी मेहंदी के काम में ऐ तो। तो गाने, ये गाना भी मुझे बहुत ज़्यादा पब्लिसिटी दिया, मुझे पहचान दिया है। बहुत सारे गाना मैं गाया हूँ और रफ गाना मैं कभी नहीं गाया।
अब आप बिहार ही नहीं बल्कि इंडिया में लगभग हमें उम्मीद है कि आप बिहार से बाहर भी आप प्रोग्राम कर चुके हैं।
बहुत जगह।
लगभग लगभग कितनी मात्रा में कितने राज्य में आप कर चुके हैं?
आ, बिहार के बारे में चौदह स्टेट में कार्यक्रम किया हूँ और चौदह स्टेट के साथ साथ मैं विदेश में भी कार्यक्रम किया हूँ, नेपाल में, क्योंकि हमारे कंट्री से बाहर है तो वो तो हमारे लिए विदेश है। मैं नेपाल में भी कार्यक्रम किया हूँ और अदर चौदह स्टेट में मैं कार्यक्रम किया हूँ।
खेसारी भैया, आप कौन कौन भाषा में बोल सकते हैं या जैसे कि भोज
भोजपुरी बोल सकता हूँ, हिंदी बोल सकता हूँ, थोड़ा बहुत इंग्लिश भी बोल ही लेता हूँ, अंगिका बोल ही लेता हूँ, मैथिली बोल ही लेता हूँ, बस आगे और पंजाबी भी आ, सीख रहा हूँ धीरे धीरे। लगभग में हमारी है कि दस भाषा कम से कम कलाकार है, जितना नॉलेज तो रखना पड़ेगा।
हमारे ऑडियंस के लिए कुछ अ, भोजपुरी भाषा में अ, कुछ कहना चाहेंगे या फिर कुछ संदेश देना चाहेंगे तो?
ऑफकोर्स जितना भी भोजपुरी के देवता रूपी श्रोता बने जे सबके पैर छू के प्रणाम। हम चाहब कि अगर हमर गाना जितना भी बा, जितना भी माता काका बहन बेटी काका चाचा पितिया जौन भी सुनता नहीं जा तो लोग लोगिन ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दुलार दी जा हमर गाना के। और हम चाहब कि जितना अश्लील गावे वाला लोग बा तो उनकर गाना के रउआ लोग मत सुनी, काहे कि रउआ लोग सुनब तो गइबे करी। ऐसे उ गाना के सुनला अगर बंद कर दे रउआ लोग तो भोजपुरी गावे वाला अश्लील लोग गइबे ना करी भैया। तो यही से हम चाहब कि अश्लील के बढ़ावा मत दी जा लोग, ओकरा के गाना सुनल बंद कर दी आ गावल बंद कर दी कलाकार लोग।
अभी जो सावन का महीना चल रहा है, सावन अ, लोग जोर जोर अ, जोर शोर से जो है बाबा नगरी जा रहे हैं। हमारे अ, सौभाग्य की बात है कि हमारे मधेपुरा में एक स्थान है, देव अ, देव स्थान के नाम से मशहूर है सिंहेश्वर स्थान, जहां आप अ, पिछले अ, बीते अ, तीसरे सोमवार को आप अ, जहां से आप कार्यक्रम कर चुके हैं, क्या क्या महसूस हुआ वहां जाने के बाद और क्या लगा कि उसके लोग?
सिंहेश्वर। जी जी। कार्यक्रम था हमारा। जी सर। सबसे पहले तो बहुत बहुत धन्यवाद। मधेपुरा में जो ये सिंहेश्वर बाबा का मंदिर है, मैं अपने आप का बहुत सौभाग्य समझता हूँ कि इतने मतलब शक्तिपीठ स- संस्थान पे मुझे आ, कार्यक्रम करने का मौका मिला। मैं सिंहेश्वर बाबा का भी बहुत बहुत, मेरे मन में था कि मैं कभी वहाँ कार्यक्रम करूँ और धन्यवाद देना चाहूँगा shringi_rishi_sewa foundation के जो सभी कार्यकर्ता थे जिन्होंने मुझे वहाँ बुलाया और कार्यक्रम करवाया, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद है। बहुत मज़ा आया कार्यक्रम करके। उन लोगों ने जो मुझे सम्मानित किया, सम्मान दिया, मैं जीवन भर इन सभी का आभार रहूँगा। बहुत मुझे प्यार मिला वहाँ पे।
और अ, खेसारी भैया, अभी एक अ, न्यूज लगातार अ, वायरल हो रहा है, वो आज छोटू और आरती को लेकर के, अ, क्या इसके बारे में जो आपकी गाना जो अ, चल रही है लगातार, कई गाना आपका मशहूर है, क- मिलियनों में आपका व्यू जाता है, कई मिलियनों में आपका व्यू जो उस सॉन्ग को लेकर के आया है।
ये आरती छोटू को लेकर। जी जी जी। अभी अभी इस मैटर को लेकर के समथिंग, ये मैटर बिहार ही नहीं बल्कि पूरे इंडिया में ये वायरल है। तो इस पे हमारा एक बोलबम का गाना आया हुआ था, इस मैटर को लेकर के हमने गाना गाया हुआ था कि जहिया से मारल के छोटू का बाबा ओकरे पर लागल ध्यान छै, अइबा कोना हम जल चढ़ाबे संकट में पड़ल परान छै, भैया भौजी हमर बनलै कसैया घरे के करल ई कांड छै, अइबा कोना हम जल चढ़ाबे संकट में पड़ल परान छै। तो बहुत ज़्यादा लोगों ने इस गाने को मेरा प्यार दुलार दिया और ये आरती का भाव था छोटू के लिए और ये तो पूरे इंडिया में वायरल है लड़की और दो प्यार करने वाले का ऐसे ऐसे हुआ, सब लोग जान ही रहे हैं। तो चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, आप लोग हमारे स्टूडियो पे आए, इनके लिए मैं शुक्रगुजार हूँ आप सभी का कि आप लोग इतना टाइम दिए मुझे और बातचीत के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका भैया। और जितने सारी ऑडियंस मुझे Dainik Madhepura के माध्यम से देख रहे हैं उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग प्यार दुलार दीजिए Dainik Madhepura को और साथ ही साथ मुझे भी प्यार दीजिए। धन्यवाद।
तो अभी आप देख रहे थे, हमारे साथ मौजूद थे अ, खेसारी, जूनियर_खेसारी जी, और जिनकी जुबानी आप सुने वो कहाँ से उठकर अ, किस मुकाम पे अभी है, वो उसका रास्ता का क्या सफ़र रहा, क्या क्या कुछ कठिनाइयों को झेलते हुए वो इस मंजिल को प्राप्त किए हैं। तो फिलहाल इस वीडियो के माध्यम से अ, और एक चीज़ बताना चाहूँगा आप लोगों को कि अगर आप लोगों को अ, प्रोग्राम करवाना हो या फिर खेसारी भैया का कहना है कि गरीब जो सिंगर है वो अगर यहाँ पे अ, अगर वो गाना गाना चाहता है तो यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट खेसारी भैया उसको अ, अ, प्रमोट करेंगे और उसको प्रमोशन का कार्य करेंगे और फ्री में गाना गवाएंगे। तो आप अगर इस तरह से बिलोंग करते हैं तो आप बिहारीगंज के अ, god music में आकर के संपर्क कर सकते हैं।
god music.
और फिलहाल हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में खेसारी भैया का नंबर है और उनका अ, अ, जो स्टूडियो है उसका नाम लिखा हुआ, आप वहां से संपर्क कर सकते हैं। तो तत्काल अविनाश आर्य को दीजिए इजाज़त, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। फिलहाल देखते रहिए Dainik Madhepura.